दोस्तो आजा इंबॉक्स करेंगे ओनर V20 को काफी अच्छा फोन और काफी धमाकेदार इसके इंदर आपको इस पैसिफिकेशन देखने को मिलता है अगर हम बात करें तो इस फोन के इंदर आपको कुछ इनोवेटिव भी देखने को मिलता है यानि इन्वेंशन इस फोन के अंदर काफी अच्छा किया गया है कुछ फीचर इसमें सबसे अलग है तो चलिए यार वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो ओनर आपको जो है इंडिया में 22 जन बड़ी को आपको फिलिप कार्ट पे फिलिप कार्ट बोल रहा हूं सॉर और वी 20 यह रहा फोन यह काफी कमाल का फोन है लेकिन इसे हम पहले साइड में देखते हैं और देखते हैं और बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिलता है तो यह रहा आपका सिम एजक्टर टूल और इसके अंदर दिया गया है कुछ यूजर मैनुएल पेपर वक्स आप इसे अंदर आपको जो है चार्जर देखने को मिलता है 22.5 वाट का इसके अंदर फास्ट चार्जिंग सपोर्टेबल आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा तर बात करें तो यहां पर आपको USB Type-C port देखने को मिलता है तो USB Type-C देखने को इसके अंदर आपको मिलता है बात करे में आपको ऐसा ही camera देखने को मिलेगा और इसके अंदर भाई camera अगर बात के rear और front facing camera का तो काफी अच्छा camera इसके अंदर लगा गया है आपको यहाँ पे IPS LCD display देखने को मिलता है यानि कि OLED display यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा यानि आपको LCD display देखने को मिलेगा जो full HD plus display है काफी अच्छा display है और काफी काफी इसमें AI वर्क करने वाला है तो यार आराम से आपको बताता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.5 mm jack भी इसके अंदर सुरक्षित है यानि कि निकाला नहीं गया है इतना invention करने के बाद भी यहाँ पे 3.5 mm jack देखने को आपको मिलेगा तो यार आप जो है ना निरास नहीं होगे अगर आप गाने सुनते हो headphone earpiece लगा के तो इसके अंदर आपको Kiran 980 मिलता है 8 GB RAM मिलता है और 256 GB आपको रूम देखने को मिलता है जो कि इस फोन को काफी powerful बना देता है अगर बात करें बैटरी के तो यहाँ पे 4000 mAh की powerful बैटरी देखने को मिलती है Android 9 OS इसके अंदर दिया गया है और EMIUI जो इसकी लेरिंग है वो 9.0 पे रन करता है इसके अंदर आप देख सकते हैं काफी अच्छा लुक जो है आपको पीछे के साइड आपको देखने को मिलेगा 3D Glass Panel का यहाँ पे यूज किया गया है साइड में Corning Double Glass का यूज किया गया है जो कि यार इस फोन को काफी अच्छा लुक जो है पीछे से मोहिया करवा देता है अगर बात करें तो फोन में आप देख सकते हैं V-shape देखने को मिल जाता है जब आप उपर नीचे फोन को करोगे तो आपको V-shape देखने को मिलेगा यह काफी अलग है और अभी तक किसी भी स्मार्टफोन में एसा ग्लास बैक पैनल देखने को नहीं मिला है और ओनर V20 के अंदर आपको ऐसा ग्लास पैनल देखने को मिलता है जो कि ओनर V20 में काफी अच्छी बात है यह भी देखिए आप पीछे जो डिजाइन आपको काफी कमार मिलने वाला है अगर बात करें तो यहां पे आपको 48 मेगापिक्सल का rear camera देखने को मिलता है जो Sony IMX586 का जो है sensor scanner दिया गया है क्यानी Sony का powerful camera scanner दिया गया है एक जो है 12 मेगापिक्सल का आपको secondary camera भी है flashlight है fingerprint sensor दिया गया है और अगर आप कैमरा की बात करें तो यहाँ पर आप 3D अवतार बना सकते हैं देख सकते हैं 3D अवतार बिल्कुल इसमें वर्क करने वाला है तो फोन ओवरोल काफी कमाल गा है वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना मेरे नाम अंकीत है आप देख रहे हैं